बच्चों, ये वीडियो सिर्फ अव्ययीभाव समास से संबंधित है, जिसमें हम विस्तार से समझ लेंगे कि अव्ययीभाव समास क्या है। तो हमने जैसे बात की थी, इसमें पहला पद प्रधान है, अर्थात वो अव्यय भी है, मतलब अविकारी शब्द जिसका रूप नहीं बदलता। और बच्चों, इसको याद रखना बड़ा ही आसान है। जब भी अव्ययीभाव समास आए, आपने देखना हो कि ये कौन सा समास है, क्योंकि परीक्षा में आपसे प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि ये समास कौन सा है। तो जब आप उन पूर्व पद और उत्तर पद को तोड़ लेंगे तो आपके सामने बचेगा क्या? आ, यथा, बा, बे, ला, हर, प्रति, अनु, इस प्रकार के उपसर्ग बचेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मतलब ये अविकारी शब्द हैं, इनका अपना रूप नहीं बदल सकता। अब पहला पद प्रधान आप सोचेंगे कि इन पर अर्थ कैसे टिकेगा, क्योंकि इनके अपने अर्थ हैं। जैसे यथा, यथा के दो प्रकार के अर्थ बन जाते हैं। एक बनता है जैसे यथा शक्ति, शक्ति के अनुसार, तो मतलब शक्ति तो सीमित होगी ना, कितनी है, और यथा संभव, जितना संभव हो सके। तो इसलिए अव्ययीभाव समास बहुत ही आसान है इसकी पहचान करना। आगे हम उदाहरणें देखेंगे जिसमें आपको स्पष्ट करेंगे कि कैसे अव्ययीभाव समास की उदाहरणें आपके समक्ष आ सकती हैं। तो बच्चों, ये उदाहरणें हैं, आप देख सकते हैं। जीवन भर, तो अब जब समस्त पद जीवन भर है तो इसका मतलब हमारे पास क्या है, जो शब्द है इसका, ये हमारे पास बना हुआ इसका विग्रह है। तो जो हमारे पास समस्त पद है वो होता है आजीवन। आजीवन में जो आ है उसका अर्थ है भर। तो ये आजीवन अगर है, उसमें आ आप देखते हैं उपसर्ग है, तो जीवन भर। अब यथा, यथोचित, यथोचित, ठीक है। अब इन्होंने जो आप देख सकते हैं ये उदाहरण में पुस्तक में कई बार हो जाती हैं चीज़ें, मतलब जीवन भर भी आ सकता है, आजीवन भी आ सकता है, तो इसमें घबराने वाली बात नहीं। अब देख सकते हैं ये उदाहरण है यथोचित, यथो में से यथा अलग हो गया, बचा उचित, तो वो पूर्व पद है, जितना उचित हो सके। यथाशक्ति, पहला पद यथा अर्थात शक्ति के अनुसार। आमरण, अब इसमें आ का मतलब था जीवन भर, आमरण तो यहाँ पर क्या है, मरण तक, तो बात वो ही है, आजीवन और आमरण, वो जीवन भर, ये मरण तक। पर आप मरण भर नहीं लिख सकते, इस बात का ध्यान रखें। हाँ, अगर आ जन्म आता है तो वो है जन्म से, जैसे आ जन्म कोई नेत्रहीन है तो इसका मतलब ये है। अब आगे देखिए, ये अनुरूप, इसमें अव्यय अनु है तो विग्रह क्या बना, रूप के अनुसार, तो अनु का मतलब हो गया अनुसार। बेखटके, बे इसमें अव्यय है, बिना खटके के या बिना खटके।
यथा रुचि तो रुचि के अनुसार, हर घड़ी, अब रुचि के अनुसार या जितनी रुचि हो, हर घड़ी अर्थात घड़ी घड़ी। तो इस प्रकार अनेकों उदाहरणें हैं जो आपको देखने के लिए मिल सकती हैं और उदाहरणें भी हम अभी आपको दिखाएंगे। अब ये आप पढ़ते जाइए। यथाशक्ति, <clears throat> शक्ति के अनुसार, आजीवन जीवन भर, प्रतिदिन दिन दिन, आमरण मरने तक, रातों रात रात ही रात में, भर पेट पेट भर कर, यथाशीघ्र जितना शीघ्र हो सके, घड़ी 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 के बाद घड़ी अर्थात हर घड़ी, यथामति मति के अनुसार, आजन्म जन्म भर, बाकायदा कायदे के अनुसार, बेखटके खटके के बिना या बिना खटके, कानों कान कान ही कान में, निडर डर के बिना, निस्संदेह संदेह रहित अर्थात यहाँ पर निह है, बेकाम बिना काम के, सच सच बिल्कुल सच, दिनों दिन दिन ही दिन में, अनजाने जाने बिना, बेसुध बिना सुध के, बेमतलब बिना मतलब के, बेबुनियाद बिना बुनियाद के, साफ साफ बिल्कुल साफ, प्रति मास हर मास या मास मास, प्रतिक्षण हर क्षण, प्रतिपल हर पल, यथा नियम नियम के अनुसार। इनमें आप देख सकते हैं मास मास, क्षण क्षण, पल पल आप लिख सकते हैं। यथा नियम नियम के अनुसार, भरपूर पूरा भरकर, आपूर्ण भरा हुआ, साभार आभार सहित, प्रत्यक्ष आंखों के सामने। अब ये प्रतियक्ष है तो मतलब प्रति यक्ष आपके अक्ष आंखें और उनके सामने, बेशक शक के बिना, आरक्षण।